Hello friends and welcome to my YouTube channel, myself Divya. And guys, आप लोगों के काफ़ी सारे कमेंट आ रहे हैं कि vedantu पे हम लोगों ने अप्लाई किया मगर कोई रिस्पॉन्स नहीं मिलता है इनके तरफ से, ठीक है। तो इसका रीज़न क्या हो सकता है, आप ये पूछ रहे हो। और कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि शायद अब vedantu हायर नहीं कर रही है, या फिर कुछ लोगों का कमेंट है कि हम कैसे अप्लाई करें कि हमें रिस्पॉन्स मिले। तो गाइज़, अगर आपके साथ भी कुछ इस तरह का प्रॉब्लम है या फिर आप vedantu पे अप्लाई करना चाहते हैं, vedantu टीम के मेंबर बनना चाहते हैं, टीचर बनना चाहते हैं, तो ये video आपके लिए है। आप इस video में लास्ट तक बने रहिए। हम लोग इसमें बात करेंगे कि आखिर vedantu में कैसे अप्लाई करें, कहाँ से अप्लाई करें कि हमें रिस्पॉन्स मिले, ठीक है, और आगे का प्रोसेस बढ़े आगे, ठीक है। तो बेसिकली इस video में हम लोग बात करेंगे फुल Selection process के बारे में, रिक्रूटमेंट प्रोसेस क्या है, टाइमिंग क्या होगी, कौन-कौन से सब्जेक्ट्स के लिए वैकेंसीज़ हैं। और अभी मैं फ़िलहाल अपने ब्लॉग यहाँ से आपको सब कुछ डिटेल में समझा दूँगी एंड then last में मैं आप लोगों को बताऊँगी कि आप इनके ऑनलाइन पोर्टल पे जा कर के भी कैसे अप्लाई कर सकते हैं और इनकी वैकेंसीज को कैसे आप देख सकते हैं। Okay, so let's get start the video. Guys, इस video को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि ये video आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, तो इस video को आप लास्ट तक ज़रूर देखिए। By the end of the video आपको पता चल जाएगा कि आपको कैसे अप्लाई करना है और हंड्रेड परसेंट आपको रिस्पॉन्स मिलेगा अगर आपका प्रोफाइल शॉर्टलिस्टेड होता है तो, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले बात कर लेते हैं vedantu के बारे में। तो vedantu के बारे में आप सब लोग जानते हैं, vedantu एक बहुत ही बड़ी कंपनी और जेन्युइन कंपनी है जिसके साथ आज काफ़ी सारे टीचर्स एंड स्टूडेंट्स वर्क कर रहे हैं, इससे जुड़े हुए हैं और बहुत जेन्युइन वेबसाइट है। बहुत अपने आप में vedantu एक ब्रांड है गाइस। तो आप इसके साथ वर्क करते हो तो ये आपके लिए भी एक प्राउड मोमेंट होता है और सैलरी भी ये लोग काफ़ी अच्छा ऑफ़र करते हैं टीचर्स के लिए, इंसेंटिव्स वगैरह सब कुछ बहुत ही बेहतर है vedantu का, ठीक है। एंड टेक्निकल रिक्वायरमेंट्स, सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि यहाँ पे टीचर बनने के लिए टेक्निकल रिक्वायरमेंट्स क्या-क्या है। तो टेक्निकल रिक्वायरमेंट वही कॉमन सा है, आपके पास एक लैपटॉप या फिर पीसी होना चाहिए अपग्रेडेड, एंड आपके पास ब्रॉडबैंड कनेक्शन होना चाहिए, ट्वेंटी एम बी पी एस का आपका नेट स्पीड होना चाहिए, ठीक है। एंड now next है कि अब बात कर लेते हैं कि vedantu पे कौन-कौन से ग्रेड्स एंड सब्जेक्ट्स अवेलेबल है, वैकेंसीज कौन से सब्जेक्ट्स के और कौन से क्लास के अवेलेबल है, हम लोग उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। गाइज, यहाँ पे मेंशन है कि सिक्स्थ टू एट क्लास के स्टूडेंट्स को आप science, social science and maths पढ़ा सकते हो, इसकी वैकेंसी अभी अवेलेबल है।
सेकंड है नाइन्थ एंड टेंथ को आप Vedic maths, mental ability and maths पढ़ा सकते हो। Okay, and JEE and NEET का अगर आप प्रिपरेशन करवाना चाहते हो, जो कि ट्वेल्थ लेवल पे या टेंथ से ही स्टार्ट हो जाता है, इलेवन ट्वेल्थ के स्टूडेंट को बेसिकली ये लोग जेई और नीट का प्रिपरेशन करवाते हैं। तो अगर आप उसमें इंटरेस्टेड हो तो आप अप्लाई कर सकते हो। जो सब्जेक्ट्स अवेलेबल है वही है chemistry, botany, biology and zoology, ठीक है। और जेई वालों को आप पढ़ाते हो तो मैथ्स भी अवेलेबल है। ओके, एंड मोड की बात की जाए तो गाइज़ यहाँ पे part time job, full time job और आवरली बेस्ड जॉब्स ये लोग ऑफर करते हैं। लेकिन मैं बता देती हूँ कि अगर आप पार्ट टाइम जॉब सेलेक्ट करते हो तो जब आपका सिलेक्शन हो जाता है तब ये लोग आपको बताएंगे, यानी कि vedantu के टीम के मेंबर आपको गाइड करेंगे कि पार्ट टाइम में भी दो तरह का होता है, एक फ्रीलांसर जॉब होता है और एक फिक्स्ड जॉब होता है, ठीक है। फ्रीलांसर जॉब जो होता है जिसमें आप एज अ फ्रीलांसर वर्क कर सकते हो, लाइक आपको जब टाइम मिलता है तब आप काम करो, ऐसा कोई फिक्स्ड नहीं रहता है। मगर फिक्स्ड में है कि आपने कमिटमेंट जो कर दिया है कि हम इतना आवर का क्लास ले लेंगे तो उतना आपको लेना ही लेना होगा। ओके, एंड नाउ नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं टाइमिंग स्लॉट्स की। तो गाइज देख लीजिए यहाँ पे है two P M to eight P M, six P M to eleven P M and nine A M to six P M की टाइमिंग्स यहाँ पे दी हुई है। एंड जो लास्ट में मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो है रिक्रूटमेंट प्रोसेस क्या होगी vedantu पे टीचर बनने के लिए। गाइज इससे पहले भी मैंने अभी नोचअप के लिए, कोडिंग निंजास के लिए, white hat jr के लिए फुल डिटेल में आपको एक्सप्लेन किया है रिक्रूटमेंट प्रोसेस को, डेमो राउंड, इंटरव्यू क्वेश्चन क्या क्या पूछे गए हैं, सब कुछ एक्सप्लेन किया गया हुआ है। तो अगर आपने नहीं देखा है उन वीडियोस को तो एक बार आप ज़रूर देख लीजिए, और आपने अगर अप्लाई नहीं किया है तो अप्लाई कर दीजिए, तो ये आपके लिए अच्छा रहेगा। मैं आपको हमेशा यही रिकमेंड करती हूँ कि प्लीज़ आप मल्टीपल वेबसाइट, मल्टीपल प्लेटफॉर्म्स पे अप्लाई करके रखें ताकि आपको कहीं ना कहीं सिलेक्शन ज़रूर से ज़रूर हो जाए। ओके, सो गाइज अब vedantu रिक्रूटमेंट प्रोसेस के बारे में बात करते हैं। तो पहले क्या होता था कि हम लोग vedantu के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाते थे एंड वहाँ पे फॉर्म मिलता था, उसे हम लोग फिलअप करते थे। ऐसा करने पर आप लोगों को रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है, ये आप लोग भी जानते हैं। तो उसके लिए करना यही है गाइस कि ये जो मैंने मेल आईडी लिखा हुआ है career at the rate of vedantu dot com, इस पे आपको अपना रिज्यूम या सीवी सेंड करना है सिंपली, ठीक है। उन्हें मेल कर दीजिए आप इसी जो गिवन मेल एड्रेस है इस पे आप सिंपली अपना रिज्यूम और सीवी अपडेट करके अच्छे से और इन्हें मेल कर दीजिए। ओके, जब आप मेल करते हो तो ये रिसीव करते हैं। रिसीव करने के बाद वो आप आ, आपके फॉर्म को चेक करते हैं, आपके प्रोफाइल को चेक करते हैं। अगर उन्हें अच्छा लगता है, पसंद आता है, तो वो फिर आपको मेल बैक करते हैं, मतलब फिर से उसका रिप्लाई आपको मिल जाता है। जब रिप्लाई मिलेगा तो आपके पास एक मेल आएगा जिसमें कि एक लिंक होगा फॉर्म का भी, ठीक है। देख लीजिए यहाँ पे फिल द रिक्रूटमेंट फॉर्म इस तरह से लिखा हुआ रहेगा और यहीं पे लिंक भी होगा, ठीक है। इसमें आपको करना यही है कि फाइव मिनट की वीडियो आपको रिकॉर्ड करना होगा अपनी चॉइस पे, आपको जिस भी टॉपिक पे और जिस ग्रेड के स्टूडेंट को पढ़ाना है उसी ग्रेड के किसी भी सीबीएसई टॉपिक को आप चूज़ कर लो। लेट्स सपोज़ कि मुझे बायोलॉजी पढ़ाना है और मुझे नाइन्थ क्लास के स्टूडेंट को पढ़ाना है, तो मैं सीबीएसई के सिलेबस के अकॉर्डिंग जो भी सिलेबस में टॉपिक है उस टॉपिक को चूज़ करूँगी और उस पर फाइव मिनट की डेमो वीडियो मैं तैयार कर लूँगी। डेमो वीडियो को कैसे बनाना है, क्या क्या बातों का ध्यान रखना है, इस पर मैंने सेपरेट वीडियो बना दिया है, आप उसे चेक कर सकते हो। ओके, तो ये हो गया कि फाइव मिनट का वीडियो बनाना है। बनाने के बाद आपको यहाँ पे जो फॉर्म दिया हुआ रहेगा इस पे आकर के हाँ अपलोड कर देना है। गाइज इसमें एक और ऑप्शन रहता है कि आप वीडियो बनाने के बाद उसका लिंक भी शेयर कर सकते हो, अदर कि आप जो गूगल ड्राइव होता है वहाँ पे आप वीडियो को अपलोड कर दो एंड देन शेयरिंग का ऑप्शन आता है, वहाँ से आप लिंक कॉपी करके और जहाँ पे फॉर्म में आपको दिया हुआ रहेगा प्लेस, वहाँ पे सिंपली आपको जाके पेस्ट कर देना है उस लिंक को। या फिर आप हर एक हर एक के पास तो यूट्यूब चैनल होता नहीं है कि वो यूट्यूब वीडियो बनाए और वहाँ से शेयर करें, तो ये अच्छा ऑप्शन होता है कि आप एक वीडियो, ऑफलाइन वीडियो आप बना लो अपने कैमरा से रिकॉर्ड करके एंड देन उसे गूगल ड्राइव में जा कर के अपलोड कर दो एंड उसे एक्सेस टू ऑल पे सेट करने के बाद वहाँ से उसकी वीडियो की लिंक कॉपी करके यहाँ पे इनके फॉर्म में, गूगल फॉर्म में आप जा कर के पेस्ट कर दो, ठीक है। इतना करना है आपको एंड देन सबमिट कर देना है। जब आप डेमो वीडियो को सबमिट कर देते हो तो उसके बाद वो लोग चेक करते हैं आपके वीडियो को, वो लोग देखते हैं, अगर उन्हें लगता है सही तो उसके बाद फिर फर्दर वो लोग आपको मेल करेंगे, रिप्लाई देते हैं आपके मेल का, ठीक है। और रिप्लाई में आपको बताया जाता है कि आपको जूम पे या फिर गूगल मीट पे आपका इंटरव्यू लिया जाएगा, ठीक है। तो ये इंटरव्यू हो सकता है गूगल मीट पे भी हो या फिर जूम पे भी हो सकता है, जैसा वो लोग लिंक प्रोवाइड करेंगे, लिंक वो आपको मेल में ही मिल जाएगा, ठीक है। और इसमें मोस्टली हो सकता है कि आपको एक पीडीएफ भी दिया जाए, ये लोग अटैच करके देंगे, जिसे आपको एक्सप्लेन करना होगा, या आप उनके पीडीएफ से भी एक्सप्लेन कर सकते हो या फिर आप खुद का भी पीडीएफ प्रिपेयर कर सकते हो, जो टॉपिक ये लोग देते हैं या जिसमें आप कंफर्टेबल हो उसमें आप पीडीएफ प्रिपेयर कर लो एंड उसे भी आप इंटरव्यू के दौरान दे सकते हो गूगल मीट या फिर जूम पे। और यहाँ पे एक इंटरव्यूअर आपका ले रहा होगा इंटरव्यू, जो कि वीडियो कॉल के थ्रू लिया जाएगा, ठीक है। एंड then इसके बाद उस टाइम पे तो ये लोग नहीं बताते हैं कि आपका सिलेक्शन हुआ है या नहीं हुआ है, बट डेफिनेटली इसके बाद आपको रिप्लाई आएगा कि यस यू आर सिलेक्टेड, अगर आप सेलेक्ट होंगे तो, और ठीक है रिजेक्टेड होंगे तो उसके लिए भी मेल आ ही जाएगा। अगर आप सेलेक्टेड होते हैं तो आपको नेक्स्ट राउंड के लिए मेल आएगा और वो होगा आपका फाइनल राउंड, ठीक है। इसमें क्या होगा कि फाइनल राउंड में भी आपके वीडियो पर ही इंटरव्यू ली जाएगी, ठीक है। और इसके लिए भी आपको मेल जो मिलेगा उसी में लिंक दे दिया रहेगा, गूगल मीट या फिर जूम लिंक जो भी होगा। एंड फोर्थ नंबर में क्या हुआ था कि यहाँ पे जब आपका इंटरव्यू इंटरव्यू हुआ था तब vedantu टीम के जो एक्सपर्ट थे वो लोग आपका इंटरव्यू लिए थे, बट फाइनल राउंड में आपको जो को फाउंडर्स रहते हैं या जो सीनियर मोस्ट रहते हैं एचआर, वो आपका इंटरव्यू लेते हैं। एंड फाइनल राउंड जो होता है वो थोड़ा स्ट्रिक्ट होता है इन कंपैरिजन टू ये जो पहले आपसे लिया गया उसके कंपैरिजन में अगर देखा जाए तो ये थोड़ा स्ट्रिक्टली होता है, बिकॉज को फाउंडर लेते हैं और आपको एक भी मिस्टेक नहीं करना है और आपको ट्राई करना है कि आप जो क्लास ले रहे हो उसे आपको इंटरेक्टिव बना के रखना है, फ़न मूवमेंट करके रखना है। लाइक आपको ऐसा एज्यूम करना है कि अगर आप नाइन्थ क्लास के स्टूडेंट को पढ़ाने के लिए चूज़ किए हो तो आप वैसे स्टूडेंट को ही पढ़ा रहे हो, आपको ये नहीं एज्यूम करना है कि मेरे सामने कोई को फाउंडर बैठा हुआ है, ठीक है। And try to ask many questions. Like क्या होता है कि हम जब ऑफलाइन भी क्लास में पढ़ाते हैं तो स्टूडेंट को इंगेज करने के लिए हम ज़्यादा से ज़्यादा उससे क्वेश्चन पूछते हैं, ठीक है। तो सेम आपको वैसा ही करना है वहाँ पे, और इंटरेक्टिव रहिए, एक्सप्रेसिव रहिए, फेस पे स्माइल स्माइल रख करके आपको क्लास को डिलीवर करना है। दैट्स इट. इन्हीं चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, कम्युनिकेशन स्किल पे आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये सारी कुछ बेसिक सी चीज़ें थी जिसका आपको ध्यान रखना है। अब बात कर लेते हैं गाइज़ कि इसके पोर्टल के बारे में। आपको एक बार इसके पोर्टल में दिखा देती हूँ जा करके। ये है इसका ऑनलाइन वेबसाइट। आप जब यहाँ पे क्लिक करते हो मोर पे, तो यहाँ पे वी आर हायरिंग का ऑप्शन आ रहा है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के आ जाएगा, जहाँ लिखा हुआ है join the edtech revolution view opening position. जब आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे दिखा दिया जाएगा कि कौन-कौन सब्जेक्ट्स के लिए वैकेंसीज हैं। अभी आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे काफ़ी सारी वैकेंसीज अवेलेबल है, जिसमें भी आप इंटरेस्टेड हैं आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हो, जैसा कि मैंने बताया। और यहाँ पे देख लीजिए लिखा हुआ है kind can't find the profile you are looking for, drop us a mail at career at the rate of vedantu dot com, जो कि मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया है कि आपको उसी मेल एड्रेस पे मेल कर देना है, आपका रिज्यूम सेंड कर देना है उन्हें, ठीक है। और मैं एक्स्ट्रा कोई भी मेल आईडी आपको प्रोवाइड नहीं करूँगी कि इस पे भेज दो उस पे भेज दो, क्योंकि जो ऑफिशियल वेबसाइट पे दिया हुआ है वही मैं आपको रिकमेंड करूँगी, वही मैं सजेस्ट करूँगी कि आपको उधर ही मेल भेजना है। अगर कोई कहता है कमेंट सेक्शन में भी मैं देख रही हूँ काफ़ी दिन से कि कुछ भी लोग आकर के लिख रहे हैं कि इस लिंक से उस लिंक से, तो आपको वैसा नहीं करना है गाइज़, क्योंकि हमारे लिए सेफ़ है कि अगर ये चीज़ अवेलेबल है ऑलरेडी किसी के किसी कंपनी के वेबसाइट पे, तो क्यों ना हम उसकी वेबसाइट पे जा कर के ही अप्लाई करें, ये ज़्यादा बेटर होगा किसी स्कैम से बचने के लिए, ठीक है। तो जो ऑफिशियल वेबसाइट पे इंफॉर्मेशन दिया हुआ है हमें उसे ही फॉलो करना चाहिए। आपको यही मेल एड्रेस दिया हुआ है और इसी पे लिखा है कि अपना रिज्यूम आपको सेंड करना है, तो आप इसी पे कीजिए, ठीक है। एंड then wait कीजिए रिप्लाई का, आपको विद इन अ वीक इन लोग ये लोग रिप्लाई कर देंगे अगर आपका प्रोफाइल शॉर्ट लिस्टेड होता है तो। सो गाइज़ आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप कि आपको आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। इसमें मैंने कंप्लीट डिस्कशन किया है कि क्या क्या चीज़ें थी, और फिर भी अगर आपको किसी तरह का कोई भी डाउट रह जाता है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए, ठीक है। और thank you so much for watching my video. और ये जो मैं ब्लॉग आपको दिखा रही हूँ जहाँ से ये सारी चीज़ें मैं एक्सप्लेन कर रही हूँ, ये मेरा खुद का ब्लॉग है guys, Divya divine nine at the Divya divine nine dot blogspot dot com, ये है वेबसाइट का लिंक, आप इस पे भी visit कर सकते हैं फॉर मोर इन्फॉर्मेशन, एंड इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Okay, thank you so much guys.